यह बहुत ही आश्चर्य की बात है कि भारत के अंदर war memorial को बनने में 70 साल लग गए, जबकि Singapore के अंदर 1945 के अंदर ही भारत के लिए एक war memorial बन चुका था। और आज के समय जो कंट्रोवर्सीज बन रही हैं, वो एक मजबूरी के तहत बनाई जा रही हैं, जिसका खुलासा आज आपके सामने हो जाएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि अभी तक war memorial भारत के अंदर नहीं था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने से पहले। जनवरी 2014 यानी कि जिस समय प्रधानमंत्री केवल एक चीफ मिनिस्टर थे, उस समय ही उन्होंने बहुत बड़ा हमला बोला था कांग्रेस पे और उन्होंने कहा था कि आज तक तुमसे ये war memorial क्यों नहीं बनाया, बताओ तो सही। तो देखिए, शुरुआत करते हैं Singapore से, वहां की गवर्नमेंट की ऑफिशियल साइट से शुरुआत करते हैं ताकि आपके मन में कोई संशय ना रहे। यह Singapore की नेशनल आर्काइव्स है, वहां की ऑफिशियल वेबसाइट है और इंडियन नेशनल आर्मी के बारे में वहां पर बहुत अच्छा जिक्र है। 8 जुलाई 1945 में Subhash Chandra Bose यहां पर आपको दिखाई दे जाएंगे, जो कि फाउंडेशन स्टोन रख रहे हैं आईएनए war memorial को बनाने का। भारत के अंदर उस समय तक ब्रिटिशर्स ने अपना एक मेमोरियल बना लिया था, जिसके अंदर ब्रिटिश इंडियन के लिए एक war memorial था और नेताजी Subhash Chandra Bose ने पूरी की पूरी आर्मी को इकट्ठा की और उन्होंने भारत को आजाद करने के लिए वहां से कूच किया। मगर होता यह है कि 1945 में Subhash Chandra Bose के वहां से निकलने के बाद में माउंटबेटन वहां पर आता है, ब्रिटिश आर्मी आती है और वो इस war memorial को तहस नहस कर देती है। आप माउंटबेटन को अगर नहीं जानते तो समझ लीजिए, नेहरू जी के वो बहुत अच्छे मित्र माने जाते थे और उनकी जो वाइफ थी वो तो नेहरू जी की बहुत ही ज्यादा बड़ी फैन थी। Subhash Chandra Bose नेहरू जी से भी बड़ा नाम थे इंडिया में उस समय, और ऐसा भी लगता था कि नेहरू की जगह Subhash Chandra Bose ही प्रधानमंत्री बनेंगे। तो देखिए, मुद्दे पर आ रहे हैं कि नेहरू जी की बेटी इंदिरा जी थी, 1971 वॉर के लिए उनको जाना जाता है, मगर ये 1971 वॉर के अंदर आज तक एक वाजिब बात नहीं उठाई गई कि पाकिस्तान के आपने दो टुकड़े, 50 टुकड़े, 100 टुकड़े जो भी किए, भारत को क्या मिला? हमने शहादत दी, हमने पैसा खर्चा, भारत को क्या मिला? आज के हिसाब से करीब सत्ताईस हजार करोड़ तो सीधे खर्च हो गए 1971 वॉर के अंदर, और जो शहादत हो गई उसके बदले भारत को क्या मिला? अब ये जो सवाल है, आप जरूर आज सोच रहे होंगे कि वाजिब सवाल था, हमने सोचा क्यों नहीं। और अगर इंडिया गेट में जाते और वहां पर इन शहीदों के नाम आप देखते तो आपके मन में भी यही बात आता कि इन शहादत के बदले हमें क्या मिला। अब 1971 के अंदर इंदिरा गांधी पीएम थी और इंदिरा गांधी किनकी बेटी थी? नेहरू जी की बेटी थी। अब ये नेहरू जी की वजह से कश्मीर का एक बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान के पास में था, जिसके पास में बांग्लादेश भी था। इंदिरा गांधी के कैबिनेट में उस समय बहुत सारे हिंदू लीडर्स थे और देश का डिवीजन भी क्योंकि धर्म के आधार पर हुआ था, इसलिए हिंदुओं की बात वहां पर सामने रखी जाती थी। उनके ऊपर प्रेशर था कि हिंदुओं की जो हत्या हो रही है बांग्लादेश में, उसका वो संज्ञान ले, कुछ ना कुछ ऐसा करे जिससे उनकी हत्याएँ रुक जाएँ और साथ ही में कश्मीर को वापस ले ले। तो इंदिरा गांधी एक निर्णय लेती है सेना के साथ में मिलकर कि सेना को आक्रमण करना है और हमें भारत की जो हित है उनको साध रहे हैं। होता यह है कि पाकिस्तान पूरी तरीके से टूट जाता है बांग्लादेश के बीच में, मगर फिर भी ये कश्मीर के ऊपर जहाँ पर आती है बात, वहाँ पर इंदिरा गांधी पूरी तरीके से फेल हो जाती हैं और ये उनकी वीक प्राइम मिनिस्टर होने का सबसे बड़ा नतीजा भारत को आज तक भुगतना पड़ रहा है। अब कश्मीर तो मिला नहीं और 1971 का वॉर हमने जीत भी लिया, मतलब हमने लिया क्या इस बारे में तो हम श्योर नहीं थे, मगर फिर भी इस विक्ट्री को, क्योंकि हमारा बलिदान तो हुआ है, आर्मी ये सोचती थी कि हमें जो मिलेगा, देश को जो मिलेगा वो लेना तो पॉलिटिशियंस का काम था, आर्मी ने अपना काम कर दिया, पॉलिटिशियंस उसके ऊपर खरे नहीं उतरे, मगर सेलिब्रेट करने के लिए एक Amar jawan jyoti को इंडिया गेट के नीचे स्थापित करने की सोची गई। यह बात हवा हवाई नहीं है, पुराने आप देख सकते हैं आर्काइव से मिल जाएगा कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को भारत आराम से कैप्चर कर लेगा, अमेरिका भी यही सोचता था, मगर यहां पर जो प्राइम मिनिस्टर थे वो थोड़े से वीक थे अपनी पॉलिसीज के अंदर। इंडियन आर्मी की वेबसाइट के ऊपर भी आपको मिल जाएगा सारी डिटेल्स, 1971 की डिटेल्स आप देख सकते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री ने ही यूनिलैटरली अपनी तरफ से सीज फायर का ऐलान कर दिया था कि अब हम वॉर नहीं करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान पूरी तरीके से पस्त था, जो चाहते उससे साइन करवा देते अगर हमारे पास मजबूत प्रधानमंत्री होता तो। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की वेबसाइट के ऊपर दिख जाएगा कि इंदिरा गांधी ने उस समय एक शिमला समझौता किया पाकिस्तान के साथ, और इस समझौते के अंदर उन्होंने पाकिस्तान के साथ में ऐसी चीज के ऊपर दस्तखत करे कि यूनाइटेड नेशन का जो चार्टर है उसके हिसाब से हम आगे के अपने रिलेशंस को गवर्न करेंगे। यूनाइटेड नेशन के किसी चार्टर के अंदर कहीं नहीं मिलता कि आप किसी देश का विभाजन कर सकते हैं, दो देश बना सकते हैं, ना ही वहां पर ऐसा कुछ लिखा है कि चाइना ने भारत के ऊपर जो आक्रमण करके जमीन हड़प ली थी उसके लिए नेहरू जी एक बार भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल गए हो, वो तो गए तक नहीं थे। यह जरूर पता पड़ता है कि भारत को वहां पर मिला हो या नहीं हो, मगर ट्रू स्टोरी वायर वाले ये पब्लिश करते हैं कि इंदिरा गांधी का क्यों डिसीजन लिया गया तिरानवे हजार सैनिक को वापस करने का, केवल और केवल एक ही कारण था उसका, और वो ये कारण था कि शेख मुजीबुर रहमान को वो किसी भी कीमत पर उनकी जिंदगी बचाना चाहती थी, और इसीलिए तिरानवे हजार सैनिकों को ना सिर्फ रिलीज कर दिया बल्कि उसके बदले कश्मीर भी नहीं लिया गया। इंडिया गेट के नीचे एक war memorial को बनाया गया, एक टेम्पररी स्ट्रक्चर के हिसाब से बनाया गया, मगर वहां पर किसी भी शहीद का नाम नहीं लिखा। एक क्वेश्चन मन में उठता उन शहीद के बात को देखकर कि इन्होंने अपनी शहादत किस लिए दी, क्या किसी एक्स कंट्री के वाई आदमी को बचाने के लिए दी या कश्मीर को वापस लेने के लिए दी। 2012 के अंदर भी दोबारा से यह मुद्दा आया था कि देखिए नेशनल war memorial तो हमें अलग से चाहिए, और उसके लिए कांग्रेस की तरफ से शीला दीक्षित जो चीफ मिनिस्टर थी उन्होंने मना कर दिया कि देखिए national war memorial India Gate के ऊपर अलग से नहीं बनाया जा सकता, यहां पर सबके नाम नहीं लिखे जा सकते। तो आज के समय में इंडिया गेट से यहां से थोड़ी ही दूर ये नेशनल war memorial बना दिया गया है, और ये बीच के अंदर जो कैनोपी दिखाई देती है यहाँ पर सुभाष जी की मूर्ति को स्थापित किया जाएगा। जिस जगह पर किंग जॉर्ज फाइव की मूर्ति थी, उस जगह सुभाष जी की अगर मूर्ति वहाँ पर स्थापित की जाएगी तो भारतीयों को तो अच्छा लगेगा, मगर माउंटबेटन के परिवार को हो सकता है, क्योंकि वो ब्रिटिश रॉयल फैमिली के सदस्य थे, उनको शायद अच्छा ना लगे। 2014 के बाद में बहुत सारी चीजें बदल गई हैं, मगर इनके पीछे जो कारण है वो धीरे धीरे सामने आ रहे हैं कि भारत किस प्रकार से अब खुद के डिसीजंस ले रहा है। तो ये 26 जनवरी कुछ खास रहने वाली है 1972 से 2022। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।